The topic we will be discussing in this video is action potential. Action potential समझने से पहले I would highly recommend कि इसके प्रीवियस जो वीडियो मैंने डाला था that is resting membrane potential, वो वीडियो आप लोग पहले देखें, उसके बाद action potential बहुत ही ईजिली समझ में आ जाएगा। इस पूरे topic को हम लोग टोटल तीन सब हेडिंग्स में डिवाइड करेंगे, जिसमें सबसे पहले हम लोग चैनल्स के बारे में डिटेल्ड डिस्कशन करेंगे। उसके बाद हम लोग एक्चुअल action potential देखेंगे कि कैसे फॉर्मेशन ऑफ action potential होता है, और फाइनली हम लोग देखेंगे refractory period के बारे में। तो इन तीन पार्ट्स में हमने इस वीडियो को डिवाइड किया है, जिसमें सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं चैनल्स के बारे में एक डिटेल्ड डिस्कशन करना। तो अब हम लोग समझेंगे चैनल्स के बारे में। अगर हम लोग चैनल्स की फिजियोलॉजी को अच्छे से समझ लेते हैं ना, तो ये resting membrane potential, action potential, ये बहुत ही ईजी टॉपिक्स हो जाते हैं हमें समझने के लिए। Resting membrane potential वाले वीडियो में हमने देखा था कि कैसे सोडियम का इन्फ्लक्स होता है और पोटेशियम का इफ्लक्स होता है, जिसकी वजह से एक membrane potential जनरेट होता था अलॉन्ग the membrane, जिसको हम लोग Resting membrane potential कहते थे। और इसी को सेल की पोलराइज्ड स्टेट कहते हैं, मतलब सेल के अंदर अंदर की तरफ निगेटिव चार्ज एक्युमुलेट होता है और बाहर की तरफ पॉजिटिव चार्ज एक्युमुलेट होता है और एक पोलर कंडीशन डेवलप हो जाती है। इसीलिए इसी Resting membrane potential के स्टेट को हम लोग पोलराइज्ड स्टेट भी कहते हैं। तो Resting membrane potential जब था सेल के अंदर, तब जो चैनल्स ऑपरेशनल थे उनको हम लोग लीकी चैनल्स कहते हैं। लीकी चैनल्स क्यों कहते हैं? क्योंकि इन चैनल्स के थ्रू सिर्फ और सिर्फ डिफ्यूजन हो रहा है। तो एक तरह से कह सकते हैं कि इस चैनल से सिर्फ और सिर्फ आयंस लीक कर रहे हैं, इस वजह से इन्हें हम लोग लीकी चैनल कहते हैं, क्योंकि ये हमेशा ओपन रहते हैं, कभी क्लोज नहीं होते हैं। Now next type के चैनल्स हम लोग देखेंगे जो action potential के जनरेशन में हेल्प, हेल्पफुल होते हैं। मतलब जब सेल को पोलराइज्ड से डीपोलराइज्ड स्टेट में जाना है तब कौन से चैनल्स काम आते हैं, तो उनको हम लोग कहते हैं वोल्टेज गेटेड चैनल या फिर वीजीसी। टोटल दो वीजीसीज हम लोग समझेंगे action potential के लिए। एक होता है सोडियम वीजीसी, जिसके थ्रू सोडियम आयन का, अ, सोडियम आयन का ट्रांसपोर्ट होता है, और एक होता है पोटेशियम वीजीसी, जिसके थ्रू पोटेशियम आयन का ट्रांसपोर्ट होता है। वीजीसी मतलब वोल्टेज गेटेड चैनल, मतलब ये ऐसे चैनल है जो कि वोल्टेज की वजह से ओपन या फिर क्लोज होते हैं। मतलब जब भी membrane potential चेंज होता है तब जाकर के ये चैनल्स ओपन या फिर क्लोज होते हैं। मतलब वोल्टेज या फिर कह सकते हैं membrane potential पे डिपेंडेंट है ये चैनल की ओपनिंग और क्लोजिंग। लीकी चैनल जो थे वो हमेशा ओपन रहते थे, हमेशा इससे आयंस लीक करते रहते थे, इसीलिए हमने इसे लीकी चैनल कहा था। और इसे वोल्टेज गेटेड चैनल इसलिए कहते हैं क्योंकि ये पोटेंशियल डिपेंडेंट होते हैं। अब दो वीजीसीज हम लोग को पढ़ना है action potential समझने के लिए। सबसे पहले सोडियम चैनल के वीजीसीज जो होंगे और एक पोटेशियम चैनल के वीजीसीज। सोडियम चैनल का जो वोल्टेज गेटेड चैनल होता है उसके अंदर टोटल दो गेट्स होते हैं। सबसे पहला गेट होता है एक्टिवेशन गेट और दूसरा गेट होता है इनएक्टिवेशन गेट। ये बाहर का सरफेस है और ये इन, इनर सरफेस है। तो बाहर की तरफ जो गेट प्रेजेंट होता है उसे हम लोग कहते हैं एक्टिवेशन गेट, और जो अंदर की तरफ गेट प्रेजेंट होता है उसे हम लोग कहते हैं इनएक्टिवेशन गेट।
जब सेल Resting membrane potential के केस में होती है तब ये चैनल्स जो होते हैं that is sodium VGCs जो होते हैं वो क्लोज्ड स्टेट में होते हैं। मतलब इनका एक्टिवेशन गेट जो है वो तो क्लोज्ड होता है लेकिन इनएक्टिवेशन गेट ओपन रहता है और इसको हम लोग कहते हैं closed state of sodium VGCs। जब सेल डीपोलराइजेशन स्टेट में आते हैं, मतलब जब action potential का जनरेशन होता है, ये हम लोग देखेंगे कि ये कैसे होता है। अभी के लिए बस इतना समझ लेते हैं हम लोग कि जब डीपोलराइजेशन स्टेट में सेल आती है तो फिर इनके एक्टिवेशन और इनएक्टिवेशन गेट दोनों ही ओपन हो जाते हैं। और जब action potential जो कि जनरेट हो रहा है उसका पीक आता है, उस समय ये एक्टिवेशन गेट ओपन रहते हैं और इनएक्टिवेशन गेट जो कि अंदर की तरफ प्रेजेंट है वो क्लोज हो जाता है और इसको हम लोग कहते हैं इनएक्टिव स्टेट। तो we sodium VGCs के टोटल तीन स्टेट होते हैं, एक क्लोज्ड स्टेट होता है, एक ओपन स्टेट होता है और एक इनएक्टिव स्टेट होता है। क्लोज्ड स्टेट से ओपन स्टेट में ये VGCs पहुंचते हैं, उसके बाद ओपन स्टेट से इनएक्टिव स्टेट में पहुंचते हैं और फिर इनएक्टिव स्टेट से ये क्लोज स्टेट में नहीं, ये ओपन स्टेट में नहीं जा पाते हैं, उसके बाद फिर ये वापस क्लोज्ड स्टेट में आते हैं और फिर ओपन स्टेट में आते हैं। तो ये चलता रहता है जब रेस्टिंग, जब action potential या फिर इम्पल्स ट्रैवल करती है, तो जब Resting membrane potential में सेल रहेगी तो क्लोज्ड स्टेट में रहेंगे, फिर जब action potential या फिर डीपोलराइजेशन आएगा तो ओपन में आ जाएंगे, जब पीक पहुंचेगा तो इनएक्टिव में चले जाएंगे, फिर ये वापस क्लोज्ड हो जाएंगे, फिर डीपोलराइजेशन के समय में ये ओपन हो जाएंगे। तो ये ऐसे करके ये सोडियम वोल्टेज गेटेड चैनल काम करते हैं। अब हम लोग ये भी समझ सकते हैं कि अगर कोई भी कंडीशन है जिसमें VGC क्लोज्ड स्टेट में है, मतलब सोडियम VGC क्लोज्ड स्टेट में है, तो सोडियम का इनफ्लो या फिर आउटफ्लो कुछ इस स्टेट पे, इस स्टेट ऑफ VGC पे नहीं हो सकता है। ओपन स्टेट में आराम से सोडियम अंदर या फिर बाहर आ जा सकता है। इनएक्टिव स्टेट में वंस अगेन एक गेट क्लोज है तो सोडियम का ना इन्फ्लक्स हो सकता है ना इफ्लक्स हो सकता है। तो सिर्फ एक ओपन स्टेट ही ऐसी कंडीशन होती है जिसमें सोडियम आयन अंदर या फिर बाहर आ जा कर सकता है इस VGC के थ्रू। नेक्स्ट VGC जो होती है वो होती है पोटेशियम VGC। सोडियम VGC के अंदर जैसे दो गेट्स थे, एक एक्टिवेशन गेट था और एक इनएक्टिवेशन गेट था जिसको हमने ए और आई से डिनोट किया था, जबकि पोटेशियम VGC के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक गेट होता है जो कि इनसाइड की तरफ प्रेजेंट होता है। ये गेट अगर क्लोज होगा तो पोटेशियम आयन का इनफ्लो और आउटफ्लो नहीं हो पाएगा और जब ओपन होगा तो फिर वो आराम से हो पाएगा। तो ये टोटल दो VGCs हमने डिस्कस की है। अब हम लोग समझेंगे कि ऐसा क्यों होता है कि जो सोडियम VGC होती है उसके थ्रू सोडियम का सिर्फ इन्फ्लक्स होता है और जो पोटेशियम VGC होते हैं उनसे सिर्फ पोटेशियम का इफ्लक्स होता है। इसका एक्चुअली एक्चुअल रीज़न क्या है? मतलब एक्चुअली में हम लोग समझना चाह रहे हैं कि एक VGC की टेंडेंसी क्या होती है। कोई भी वोल्टेज गेटेड चैनल की टेंडेंसी ये होती है कि वो सेल के मेम्ब्रेन पोटेंशियल को इक्विलिब्रियम पोटेंशियल तक ले जाने की कोशिश करती है। कहने का मतलब ये है, अब ये इक्विलिब्रियम पोटेंशियल क्या होती है, अगर आपने Resting membrane potential वाला वीडियो देखा है तो बहुत ही ईजिली समझ में आ जाएगा। लेट सपोज कि इस, ये एक सेल मेम्ब्रेन है जिसका Resting membrane potential minus seventy milli volt है। अब अगर इसका Resting membrane potential minus seventy milli volt है तो ये जो सोडियम वीजीसी है इसको हम लोग कैसे पहचानेंगे कि ये सोडियम वीजीसी है, क्योंकि इसके अंदर दो गेट्स हैं, जबकि पोटेशियम वीजीसी के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक गेट होता है जो कि inner side of the membrane पे होता है। तो अब ये जो सोडियम वीजीसीज होते हैं उनको लगता है कि अगर Resting membrane potential इसका माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट है तो इनको अंदर से ये देखा नहीं जाता है और ये ट्राई करते हैं कि इस मेम्ब्रेन पोटेंशियल को इक्विलिब्रियम पोटेंशियल जो कि सोडियम के केस में प्लस सिक्सटी वन मिली वोल्ट होता है वहाँ तक रीच करने का कोशिश करते हैं। अब पोटेंशियल हमें पता है कि बाहर के मेम्ब्रेन के जो आउटर सरफेस होता है उसको हम लोग रेफरेंस ज़ीरो मानते हैं और इनर सरफेस का पोटेंशियल जनरली हम लोग कैलकुलेट करते हैं। इसका पोटेंशियल अगर माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट है रेस्टिंग कंडीशन में, तो हम लोग ये चाहते हैं कि इसका मतलब ये सोडियम वीजीसी ये चाहता है कि इसका जो पोटेंशियल है वो माइनस सेवेंटी से कहीं ना कहीं प्लस सिक्सटी वन मिली वोल्ट पे पहुंच जाए। तो उसके लिए इसको क्या करना है, अगर ये प्लस सिक्सटी वन इसको करना चाहता है मतलब अंदर की तरफ उसको आयंस चाहिए, इसीलिए सोडियम का इन्फ्लक्स की टेंडेंसी होती है इन सोडियम वीजीसी से, क्योंकि ये चाहते हैं कि जो Resting membrane potential है वो कहीं ना कहीं इक्विलिब्रियम पोटेंशियल ऑफ सोडियम तक पहुंच पाए। क्योंकि ये तो नेचर का रूल होता है कि कोई भी सिस्टम अपने आप को इक्विलिब्रियम में लाने की कोशिश करता है, तो ये सोडियम वीजीसी भी तो हमारे नेचर में ही है ना, तो ये भी चाहता है कि वो अपने equilibrium potential that is plus sixty one milli volt को अचीव करे, तो उसकी तरफ उसके लिए ये काम करता है। और अगर इसको equilibrium potential plus sixty one milli volt का यहाँ पे अचीव करना है तो अंदर की तरफ उसे सोडियम आयन या फिर पॉजिटिव आयन लाना पड़ेगा, जो कि क्योंकि ये सोडियम के लिए बना हुआ है तो सोडियम आयन को ये अंदर लाने का काम करता है। इसीलिए सोडियम वीजीसी से सिर्फ और सिर्फ सोडियम का इन्फ्लक्स होता है, इससे सोडियम का इफ्लक्स कभी नहीं होता है। वही अगर पोटेशियम चैनल की अगर हम लोग बात करें तो पोटेशियम चैनल जो होते हैं उनका भी वही टेंडेंसी होता है कि वो अपने इक्विलिब्रियम पोटेंशियल जो कि पोटेशियम के केस में माइनस नाइन्टी फोर मिली वोल्ट होता है उसको अचीव करने का कोशिश करता है। तो पहले Resting membrane potential minus seventy milli volt था, अब इसको और ज़्यादा निगेटिव की तरफ जाना है, मतलब माइनस नाइन्टी फोर मिली वोल्ट करना है। तो ये क्या करता है, जो अंदर positive ion that is potassium ion है उसको बाहर की तरफ निकालता है, दैट इज़ पोटेशियम इफ्लक्स की टेंडेंसी होती है ये पोटेशियम वीजीसीज के अंदर। तो ये हमने देखा कि कैसे क्यों सोडियम वीजीसी सिर्फ और सिर्फ सोडियम का इन्फ्लक्स करते हैं और क्यों पोटेशियम वीजीसी सिर्फ और सिर्फ पोटेशियम का इफ्लक्स करते हैं। अब हम लोग डिटेल डिस्कशन करेंगे Action Potential के बारे में। सो, हमने लीकी चैनल समझ लिया, लीकी चैनल्स जो कि Resting membrane potential के फॉर्मेशन में हेल्पफुल होते हैं, और वोल्टेज गेटेड चैनल जिसमें हमने सोडियम और पोटेशियम वोल्टेज गेटेड चैनल समझा जो कि कहीं ना कहीं Action Potential के फॉर्मेशन में हेल्पफुल होते हैं। तो अब बेसिक्स तो हमने पूरा क्लियर कर लिया है, अब हम लोग मेन Action Potential समझते हैं।
Action potential एक्चुअली में वो इलेक्ट्रिकल रिस्पॉन्स होता है जो कि मेम्ब्रेन मेम्ब्रेन प्रेजेंट करती है जब स्टिमुलस अप्लाई होता है उस मेम्ब्रेन पे, उस सेल पे जो कि थ्रेशोल्ड या फिर थ्रेशोल्ड से ज़्यादा ज़्यादा का स्टिमुलस होता है। मतलब एक ऐसा इलेक्ट्रिकल रिस्पॉन्स है मेम्ब्रेन का जो कि तब देखने को मिलता है जब एक थ्रेशोल्ड या फिर थ्रेशोल्ड से ज़्यादा स्टिमुलस उस मेम्ब्रेन या फिर सेल को दिया जाता है, उसको हम लोग कहते हैं Action Potential. अब ये इलेक्ट्रिकल रिस्पॉन्स होता क्या है? तो अगर हम लोग एक एक पेज में इस Action Potential को देखें तो वो Action Potential यही होता है। तो इसके आगे के वीडियो में हम लोग जो पढ़ रहे हैं वो पढ़ेंगे, वो इसी को एक्सप्लेन करेंगे हम लोग। समरी देखें अगर इसका या फिर इसका पूरा हम लोग पूरी कहानी अगर हम लोग समझें तो वो इसी पेज के अंदर सिमट जाती है। क्या होता है, हमने अभी तक देखा है, पिछले वीडियो में पढ़ा था Resting membrane potential. ये Resting membrane potential के पीछे की कहानी हमें पता है कि resting membrane potential minus seventy milli volt कैसे मेंटेन रहता है। पिछले वीडियो में हमने माइनस नाइन्टी मिली वोल्ट और माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट के बीच का डिस्कशन भी देखा था कि कुछ बुक्स माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट कहती हैं, कुछ बुक्स माइनस नाइन्टी मिली वोल्ट कहती है, बट यहाँ हम लोग माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट मान करके चल रहे हैं। अब ये resting membrane potential minus seventy milli volt रहता है। क्या कहता है ये Action Potential कि जब भी कोई स्टिमुलस अप्लाई होता है जो कि थ्रेशोल्ड या फिर थ्रेशोल्ड से ज़्यादा का स्टिमुलस होता है तो एक इलेक्ट्रिकल रिस्पॉन्स देखने को मिलता है और इसी इलेक्ट्रिकल रिस्पॉन्स को हम लोग Action Potential कहते हैं। ठीक है, तो हमने एक स्टिमुलस अप्लाई किया जिसकी वजह से ये एक ऐसे करके हम लोगों को कर्व देखने को मिला, इसी को हम लोग Action Potential कहते हैं। ये स्टिमुलस थ्रेशोल्ड या फिर थ्रेशोल्ड से ज़्यादा होना चाहिए। इस एग्जांपल में हम लोग मान लेते हैं कि इस नर्व फाइबर के लिए जो स्टिमुलस है वो माइनस फिफ्टी फाइव मिली वोल्ट तक पहुंचाना है। मतलब जब माइनस फिफ्टी फाइव मिली वोल्ट तक पोटेंशियल पहुंच जाता है तो वो एक थ्रेशोल्ड से ऊपर का स्टिमुलस हम लोग मान लेते हैं। तो उसके बाद फिर ये Action Potential के अंदर ये फेजेस हम लोग को देखने को मिलती है, जिसमें सबसे पहला फेज हम लोग को देखने को मिलता है डीपोलराइजेशन। ये डीपोलराइजेशन जो होता है, जो फेज़ होता है, वो उसका मेन रीज़न होता है सोडियम का इन्फ्लक्स। अब ये कैसे कैसे होता है, इनको पार्ट बाय पार्ट हम लोग समझेंगे, आगे आगे इस वीडियो में समझेंगे, एकदम छोटे-छोटे पार्ट्स में इसको हम लोग कवर करेंगे तो डिटेल में हम लोगों को समझ में आ जाएगा। बट अभी समरी के फॉर्म में हम लोग देख लेते हैं कि ये जो डीपोलराइजेशन है उसका रीज़न होता है सोडियम का इन्फ्लक्स, इन्फ्लक्स। उसके बाद जब पीक ऑफ Action Potential पहुंचता है, उसके बाद जो फेज़ देखने को मिलता है वो होता है रिपोलराइजेशन फेज़। रिपोलराइजेशन फेज़ का रीज़न होता है जब सोडियम का इन्फ्लक्स रुक जाता है और पोटेशियम का इफ्लक्स हो, इफ्लक्स होता है, तब जाकर के रिपोलराइजेशन फेज़ देखने को मिलता है। जब माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट से नीचे जब ये Action Potential चला जाता है तो उसको हम लोग कहते हैं हाइपर पोलराइजेशन फेज़। और ये हाइपर पोलराइजेशन फेज़ का रीज़न होता है कंटिन्यूड पोटेशियम इफ्लक्स। जो पोटेशियम इफ्लक्स यहाँ से स्टार्ट हुआ था, जब ये कंटिन्यू कर जाता है तो ये हाइपर पोलराइजेशन की स्टेट को लीड करता है। जब ये हाइपर पोलराइजेशन अपने पीक पे पहुंच जाता है और फिर फाइनली जब Resting membrane potential की तरफ लौटता है, तब फिर उस फेज़ को हम लोग कहते हैं रेक्टिफिकेशन, एंड फाइनली हम लोग का Resting membrane potential restore हो जाता है।
अब ये जो action potential है कभी-कभी ज़ीरो मिली वोल्ट तक जा कर के नीचे आ जाता है और कुछ केसेस में ओवरशूट या फिर स्पाइक देखने को मिलता है, मतलब ज़ीरो मिली वोल्ट से भी ऊपर इसका पीक देखने को मिलता है। जनरली लार्ज फाइबर्स के अंदर ऐसा देखने को मिलता है। तो इस एग्जाम्पल के अंदर हम लोग ये मान लेते हैं कि ये एक लार्ज नर्व फाइबर है, तो इसीलिए हम लोगों को इस केस के अंदर ओवरशूट या फिर स्पाइक देखने को मिल रहा है। अब हम लोग इस पूरे के पूरे action potential को पार्ट बाय पार्ट समझेंगे कि Resting membrane potential के समय में क्या होता है, स्टिमुलस के समय में क्या होता है, डीपोलराइजेशन के समय में क्या होता है, रिपोलराइजेशन के समय में क्या होता है और हाइपरपोलराइजेशन के समय में क्या होता है। तो अब हम लोग इसको पार्ट बाय पार्ट समझते हैं। तो अभी तक हमने जो भी, अ, चैनल्स के बारे में समझा है, चाहे वो लीकी चैनल्स हो चाहे वो वोल्टेज गेटेड चैनल्स हो, उन सारे इन्फॉर्मेशन को हमें यहाँ अप्लाई कर देना है, हमें ईजिली action potential का फॉर्मेशन समझ में आ जाएगा। तो action potential का सबसे पहला फेज था जिसका नाम था resting membrane potential. Resting membrane potential को वैसे तो हम लोग प्रीवियस वीडियो के अंदर डिस्कस कर चुके हैं बहुत ही डिटेल में और बहुत ही अच्छे से, पर इस यहाँ पे एक बार समरी अगर हम लोग देखें तो हमने लीकी चैनल्स देखे थे कि कैसे सोडियम का इन्फ्लक्स होता है, पोटेशियम का इफ्लक्स होता है और सोडियम पोटेशियम एटीपीएस पंप होता है, और ये तीनों मिल करके कैसे Resting membrane potential को जनरेट करते हैं। और इस केस के अंदर जब सेल रेस्टिंग स्टेट में होती है तो हमने देखा था कि जो सोडियम वीजीसीज होते हैं उसका एक्टिवेशन गेट क्लोज्ड होता है और इनएक्टिवेशन गेट ओपन होता है। मतलब ये कौन सी कंडीशन होती है, ये एक क्लोज्ड स्टेट होता है वोल्टेज गेटेड चैनल का। और जो पोटेशियम, अ, वोल्टेज गेटेड चैनल होता है वो भी क्लोज्ड स्टेट में होता है, जिस वजह से ये सेल के अंदर एक resting membrane potential of minus seventy millivolt हम लोगों को देखने को मिलता है। तो action potential का ये जो Resting membrane potential वाला पार्ट था वो हमने डिस्कस कर लिया। अब हम लोग नेक्स्ट पार्ट डिस्कस करेंगे जिसमें हम लोग स्टिमुलस अप्लाई करते हैं। तो ये स्टिमुलस थ्रेशोल्ड स्टिमुलस कब कहलाता है? तो स्टिमुलस का मतलब ये होता है कि स्टिमुलस जब भी हम लोग अप्लाई करते हैं तो वो स्टिमुलस कहा जाता है कि जब तक वो थ्रेशोल्ड स्टिमुलस नहीं होगा तब तक वो action potential को कंप्लीटली जनरेट नहीं करेगा। इससे हम लोग क्या समझते हैं कि स्टिमुलस या तो हम लोग डायरेक्टली किसी नर्व को अगर टच कर देते हैं या फिर किसी भी तरह, अ, कोई मसल को टच कर देते हैं तो फिर स्टिमुलस जनरेट होता है, या फिर नर्व टू नर्व के बीच में स्टिमुलस कैसे होता है वो हम लोग समझते हैं। पहले हम लोग एग्जाम्पल में समझते हैं कि नर्व टू नर्व का, अ, के लिए स्टिमुलस क्या होगा, मतलब ये नर्व इस नर्व को कैसे स्टिमुलेट करेगी। अब इस नर्व, मान लेते हैं कि ये नर्व पहले से स्टिमुलेटेड थी, यहाँ से action potential यहाँ तक आया और यहाँ पे इस नर्व ने क्या किया कि कैल्शियम चैनल का, कैल्शियम आयन का एंट्री हुआ होगा, उसने इस सिनेप्टिक वेसाइकल के अंदर प्रेजेंट न्यूरोट्रांसमीटर्स को यहाँ से रिलीज़ कराया होगा। अब यहाँ पे जो न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज़ हुए होते हैं वो न्यूरोट्रांसमीटर्स क्या करते हैं कि वो जाकर के बाइंड करते हैं कुछ चैनल्स में जिनको हम लोग लाइगेंड गेटेड चैनल कहते हैं। अब ये लाइगेंड गेटेड चैनल क्या होता है? ये लाइगेंड गेटेड चैनल जो होता है वो लीकी चैनल्स और वोल्टेज गेटेड चैनल दोनों से डिफरेंट है। ये भी नाम से ही समझ में आ सकता है हम लोगों को कि लाइगेंड गेटेड चैनल मतलब ऐसा चैनल जिसको, जिसका खोलना या फिर बंद होना लाइगेंड पे डिपेंड करता है। तो और ये लाइगेंड इसके लिए क्या होते हैं, ये न्यूरोट्रांसमीटर्स होते हैं। तो जब भी ये न्यूरोट्रांसमीटर।
इस लाइगेंड गेटेड चैनल पे जाकर के जुड़ते हैं, ये चैनल्स ओपन हो जाते हैं और ओपन होकर के सोडियम का इन्फ्लक्स होना शुरू हो जाता है। तो ये चैनल जो हैं वो लाइगेंड मीडिएटेड होते हैं और जैसे ही ये बाइंड करते हैं तो सोडियम का इन्फ्लक्स होना स्टार्ट हो जाता है। और जैसे ही सोडियम का इन्फ्लक्स होता है तो पॉजिटिव आयन क्योंकि अब अंदर की तरफ आ रहा है, मतलब अंदर की तरफ पॉजिटिव आयन बढ़ रहा है। पॉजिटिव आयन अगर अंदर की तरफ बढ़ेगा और हम लोग पोटेंशियल हमेशा अंदर वाले साइड का लेते हैं, तो ये माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट से ये बढ़ के बढ़ते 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 और ज़्यादा सोडियम आएगा, और ज़्यादा बढ़ेगा, और ज़्यादा बढ़ेगा। और अगर ये जो न्यूरोट्रांसमीटर के न्यूरोट्रांसमीटर्स जो थे या फिर ये जो स्टिमुलस था वो इतना सफिशिएंट है कि वो इतने सोडियम का इन्फ्लक्स करा दे कि ये माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट जो कि अंदर चार्ज था उसको ये इसके थ्रेशोल्ड मान लेते हैं माइनस फिफ्टी फाइव मिली वोल्ट तक अगर पहुंचा देता है तो फिर Action Potential का जनरेशन होगा, वरना इस Action Potential का जनरेशन नहीं होगा। मतलब ये एक ग्रेडेड पोटेंशियल है या फिर एक लोकल पोटेंशियल है जो कि यहाँ पे हम लोगों को देखने को मिल रहा है। जैसे एग्जांपल के तौर पे मान लेते हैं हम लोग कि ये जो माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट है वो इस नर्व का Resting membrane potential है और इसको स्टिमुलस जब दिया गया तो मान लेते हैं कि वो माइनस सिक्सटी मिली वोल्ट ये जो सोडियम का इन्फ्लक्स होना स्टार्ट हुआ इसकी वजह से इसके अंदर का जो पोटेंशियल है वो माइनस सिक्सटी मिली वोल्ट तक ही जा पाया। तो फिर अगर ये माइनस सेवेंटी से सिर्फ माइनस सिक्सटी तक जा पाएगा तो ये Action Potential नहीं बन पाएगा और ये जो पोटेंशियल होगा वो फाइनली फिर से वापस ड्रॉप कर जाएगा। लेकिन मान लेते हैं कि इस लाइगेंड के जुड़ने की वजह से जो सोडियम चैनल खुले वो इस एक्सटेंट पे खुले कि इतने सोडियम आयन अंदर आए और वो सारे सोडियम आयन मिल करके अंदर का पोटेंशियल माइनस सेवेंटी से माइनस फिफ्टी फाइव तक लेकर के चले गए, तो उस केस में हम लोग कह देंगे कि ये थ्रेशोल्ड को क्रॉस कर चुके हैं और अगर थ्रेशोल्ड तक का स्टिमुलस दिया गया है तो ये Action Potential पूरा परफॉर्म हो जाएगा। तो ये ग्रेडेड पोटेंशियल या फिर लोकल पोटेंशियल का मतलब यही है कि जब ये थ्रेशोल्ड तक नहीं पहुंचा है तब तक का जो पोटेंशियल होता है उसे हम लोग ग्रेडेड या फिर लोकल पोटेंशियल कहते हैं। मतलब एक ग्रेड का पोटेंशियल है, मतलब माइनस सेवेंटी से माइनस सिक्सटी तक पहुंचा तो वहीं तक का पोटेंशियल हुआ, उसके बाद वो फॉल हो जाएगा। लेकिन जब ये ग्रेडेड पोटेंशियल रीच कर जाता है थ्रेशोल्ड को तो फिर हम लोग उसको Action Potential में वो मतलब कन्वर्ट हो जाता है, फिर Action Potential जनरेट हो जाता है। तो ये ग्रेडेड पोटेंशियल जो बन रहा था बन रहा था बन रहा था, ये अगर थ्रेशोल्ड को अगर क्रॉस कर जाता है तो फिर पूरे Action Potential का जनरेशन हो जाता है। इसीलिए हम लोग कहते हैं कि जो Action Potential होता है वो फॉलो करता है ऑल और नन लॉ। मतलब अगर आप थ्रेशोल्ड से ऊपर का स्टिमुलस देते हैं, थ्रेशोल्ड या फिर थ्रेशोल्ड से ऊपर का स्टिमुलस देते हैं, तब तो पूरा या तो Action Potential बनेगा और या तो अगर नहीं पहुंचता है उतना थ्रेशोल्ड तो बिल्कुल ही Action Potential नहीं बनेगा। मतलब ऐसा नहीं होगा कि अगर आप माइनस फिफ्टी सिक्स का दे रहे हैं तो यहाँ तक आ करके और सिर्फ इतना छोटा सा Action Potential बने, ऐसा कुछ नहीं होगा। अगर माइनस फिफ्टी फाइव देते हैं तो इतना ही बड़ा Action Potential बनेगा, इतना ही बड़ा बनेगा। तो Action Potential जो है वो फॉलो करता है ऑल और नन लॉ को।
अब ये हमने सेकेंड फेज़ देखा कि ये स्टिमुलस जब हम लोग देते हैं तो कैसे वो थ्रेशोल्ड तक स्टिमुलस अगर हम लोग देंगे तो action potential का जनरेशन होगा। अब ये जो action potential जनरेट होता है वो initial segment of the neuron में जनरेट होता है और उसके बाद फिर इसका प्रपोगेशन होता है, जो कि हम लोग बाद में कभी किसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट फेज़ होता है डीपोलराइजेशन का फेज़। अब हमने Resting membrane potential देख लिया, स्टिमुलस ऐसा दे दिया जो कि उसको थ्रेशोल्ड तक पहुंचा दे। अब हम लोग डीपोलराइजेशन फेज़ को देखेंगे। अब डीपोलराइजेशन फेज़ में जो लीकी चैनल्स होते हैं उनका तो कोई खास काम होता नहीं है। मेन काम होता है सोडियम वोल्टेज गेटेड चैनल का, क्योंकि हमने जब देखा था समरी, तो मतलब जब हमने ग्राफ देखा तो उसमें हमने देखा था कि डीपोलराइजेशन का रीज़न होता है सोडियम का इन्फ्लक्स। तो यहाँ पे जो चैनल्स मेनली काम आते हैं वो होते हैं सोडियम वोल्टेज गेटेड चैनल्स। अब ये सोडियम वोल्टेज गेटेड चैनल की एक प्रॉपर्टी होती है कि इसके अंदर दो गेट होते हैं, एक्टिवेशन और इनएक्टिवेशन गेट। जो एक्टिवेशन गेट होती है उसका टेंडेंसी होता है कि वो फास्ट ओपन होते हैं और इनएक्टिवेशन गेट जो होते हैं वो स्लोली क्लोज होते हैं। ये पॉइंट याद रखना है, फिर तो ये पूरा समझ में आ जाएगा। तो यहाँ तक हमने माइनस फिफ्टी फाइव मिली वोल्ट तक पोटेंशियल पहुँचा दिया था। जैसे ही potential minus fifty five milli volt पे पहुँचता है, मेम्ब्रेन के अंदर सोडियम वीजी से वीजीसी जो होते हैं वो क्लोज्ड स्टेट से ओपन स्टेट में आना शुरू हो जाते हैं। मतलब एग्जाम्पल के तौर पे मान ले कि इस मेम्ब्रेन में टोटल पाँच सोडियम वीजीसी हैं, जिसमें से माइनस फिफ्टी फाइव मिली वोल्ट को देखते ही दो सोडियम वीजीसी जो हैं वो क्लोज्ड स्टेट से ओपन स्टेट में आ जाते हैं, बाकी सब क्लोज्ड स्टेट में ही रहते हैं। अब जैसे ही पोटेंशियल थ्रेशोल्ड से ऊपर जाता है तो मैंने क्या कहा कि एक्टिवेशन गेट की टेंडेंसी होती है कि वो फास्टली ओपन होंगे और इनएक्टिवेशन गेट की टेंडेंसी होती है कि वो स्लोली क्लोज होते हैं। तो ये दोनों तो फट फट ओपन हो जाते हैं, बट ये वाले जो गेट्स होते हैं वो धीरे धीरे क्लोज होना भी स्टार्ट होते हैं, बट अभी क्लोज होते नहीं, बहुत धीरे धीरे क्लोज होना स्टार्ट होते हैं। जैसे ही सोडियम अंदर आता है, इन दो ही चैनल से मान लीजिए अंदर आ रहा है सोडियम, तो इसकी वजह से अंदर का पोटेंशियल पॉजिटिव की तरफ जाएगा। मान लेते हैं माइनस फिफ्टी फाइव से माइनस टेन पहुंचा। इस पोटेंशियल को देख करके और ज़्यादा sodium ion, sodium VGCs open होते हैं। तो मान लेते हैं कि पाँच में से चार सोडियम वीजीसीज और ओपन हो गए और सोडियम का इन्फ्लक्स हुआ, लेकिन साथ ही साथ जो इनएक्टिवेशन गेट है वो थोड़ा सा और क्लोज भी होता है। इस तरह करते करते जब पोटेंशियल प्लस थर्टी पे पहुंच जाता है, उस समय क्या होता है कि सारे के सारे एक्टिवेशन गेट तो ओपन हो जाते हैं, लेकिन इनएक्टिवेशन गेट भी क्लोज हो जाते हैं, क्योंकि ये भी धीरे धीरे क्लोज हो रहे थे। क्लोज होना तो ये स्टार्टिंग से ही स्टार्ट कर दिए थे, बट प्लस थर्टी पे जा करके ये action potential का पीक क्यों आ जाता है, उसका रीज़न ये है कि उस समय इनएक्टिवेशन गेट सारे के सारे क्लोज हो जाते हैं और इसी को हम लोग इनएक्टिवेटेड स्टेट कहते हैं ऑफ सोडियम, सोडियम वीजीसी, जो कि peak of the action potential पे हम लोगों को देखने को मिलता है।
तो ये हमने समझा डीपोलराइजेशन फेज़ के बारे में। अब हम लोग समझेंगे रीपोलराइजेशन फेज़ के बारे में। सो action potential का हमने अगर ग्राफ देखें हम लोग, तो हमने Resting membrane potential वाला पार्ट हमने समझ लिया, स्टिमुलस वाला पार्ट समझ लिया, डीपोलराइजेशन समझ लिया कि कैसे सोडियम का इन्फ्लक्स होता है और कैसे एकदम स्पाइक तक पहुंचते पहुंचते, एकदम पीक तक पहुंचते पहुंचते सारे चैनल्स जो होते हैं वो इनएक्टिवेटेड स्टेट में पहुंच जाते हैं और सोडियम का इन्फ्लक्स यहाँ पे रुक जाता है। अब इसके बाद क्या होता है, रीपोलराइजेशन के स्टार्टिंग में, मतलब जब प्लस थर्टी मिली वोल्ट पे पोटेंशियल पहुंच चुका है, उस समय सारे के सारे सोडियम वीजीसीज जो होते हैं वो तो इनएक्टिव स्टेट में हो गए हैं और जो भी पोटेशियम वीजीसीज होते हैं वो सारे के सारे ओपन हो जाते हैं। और हमने पहले ही पढ़ा है कि पोटेशियम वोल्टेज गेटेड चैनल की जो टेंडेंसी होती है वो ये होती है कि वो पोटेशियम का इफ्लक्स कराएगा। तो ये पोटेशियम का इफ्लक्स कराना स्टार्ट करते हैं, जिसकी वजह से अगर पॉजिटिव आयन अंदर से बाहर की तरफ जा रहा है तो अंदर की तरफ निगेटिव पोटेंशियल जनरेट होता है, मतलब प्लस थर्टी से ये वापस नीचे आना स्टार्ट होता है। ये ना नीचे आते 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 जीरो मिली वोल्ट तक पहुंच जाता है इस पोटेशियम के इफ्लक्स होने की वजह से। बट इसके साथ साथ सोडियम वीजीसीज में भी कुछ चेंजेस होते हैं। सोडियम वीजीसी जो कि इनएक्टिव स्टेट में थे पीक पे, वो धीरे धीरे अब क्लोज्ड स्टेट की तरफ बढ़ने लगते हैं। क्लोज्ड स्टेट मतलब वो था जिसके अंदर इनएक्टिवेशन गेट जो है वो ओपन रहता है और एक्टिवेशन गेट जो है वो क्लोज रहता है। तो इनएक्टिव स्टेट जिसके अंदर इनएक्टिवेशन गेट क्लोज था और एक्टिवेशन गेट ओपन था, इससे ये धीरे धीरे पहुंच जाते हैं क्लोज्ड स्टेट में, जहां पे इनएक्टिवेशन गेट ओपन रहता है और एक्टिवेशन गेट क्लोज रहता है। तो यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में धीरे धीरे ये इनएक्टिव से क्लोज्ड स्टेट में पहुंच जाते हैं। इसका सिग्निफिकेंस क्या होता है वो हम लोग समझेंगे जब हम लोग refractory period देखेंगे। तो जब ज़ीरो मिली वोल्ट का पोटेंशियल आ जाता है उसके बाद सेल एंटर करती है नेक्स्ट स्टेट में, जिसको हम लोग कहते हैं हाइपर पोलराइजेशन। तो अभी तक हमने Resting membrane potential डिस्कस कर लिया, डीपोलराइजेशन डिस्कस कर लिया, रीपोलराइजेशन डिस्कस कर दिया, जिसमें सोडियम का इन्फ्लक्स तो रुक चुका है लेकिन पोटेशियम का इन्फ्लक्स हो रहा है। अब हाइपर पोलराइजेशन क्या होता है, तो हाइपर पोलराइजेशन तक पहुंचते पहुंचते यहाँ तक आते आते क्या होता है कि जो सारे के सारे सोडियम वीजीसीज हैं वो तो क्लोज्ड स्टेट में आ जाते हैं, लेकिन जो पोटेशियम वीजीसीज होते हैं वो उनका जो गेट होता है वो अब धीरे धीरे क्लोज होना स्टार्ट होता है। तो यहाँ से अगर वो तुरंत क्लोज हो जाता तब तो फिर ये हाइपर पोलराइजेशन वाला स्टेट ही नहीं दिखता हम लोगों को। धीरे धीरे क्लोज होता है, जिस वजह से पोटेशियम का इफ्लक्स कंटिन्यूड थोड़ा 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 होता रहता है, जिसकी वजह से क्योंकि पॉजिटिव आयन का लॉस होता रहता है तो अंदर की तरफ और ज़्यादा निगेटिव पोटेंशियल चलता जाता है, चलता जाता है, और जब ये पूरा क्लोज हो जाता है तब जा कर के यहाँ पे ये पोटेंशियल रुक जाता है और फिर फाइनली वो Resting membrane potential को अटेन कर लेता है।
तो इस हाइपर पोलराइजेशन फेज का रीज़न क्या था? इसका रीज़न था slow closing of potassium channel. तो पोटेशियम वीजीसीज के स्लो क्लोजिंग क्लोजिंग की वजह से कंटिन्यूड इफ्लक्स हो रहा है पोटेशियम आयन का, जिसकी वजह से जो पोटेंशियल है वो और ज़्यादा निगेटिव की तरफ फॉल कर रहा है, जिसकी वजह से हम लोग देख सकते हैं कि ये पोटेंशियल ज़ीरो मिली वोल्ट से माइनस नाइन्टी मिली वोल्ट और फाइनली माइनस नाइन्टी मिली वोल्ट तक पहुंचा रहा है और फाइनली ये फिर जब ये सारे के सारे पोटेशियम वीजीसीज क्लोज हो जाते हैं तो फिर ये Resting membrane potential को अचीव कर लेता है। तो ये हमने पार्ट बाय पार्ट सारी चीज़ों को समझा कि कैसे Resting membrane potential में सिर्फ लीकी चैनल्स का रोल था, फिर कैसे स्टिमुलस आया जो कि उसको थ्रेशोल्ड तक पहुंचाता है, जिसके अंदर सोडियम वीजीसीज, जिसके अंदर जो लाइगेंड गेटेड चैनल्स थे वो ओपन होते हैं और वो मेन रोल प्ले करते हैं। उसके बाद हमने देखा कि कैसे डीपोलराइजेशन होता है, जिसके अंदर सोडियम वीजीसीज जो होते हैं वो उनके थ्रू सोडियम का इन्फ्लक्स होता है। फिर हमने रीपोलराइजेशन वाला फेज़ देखा, जिसमें हमने देखा कि कैसे पोटेशियम का इफ्लक्स होता है पोटेशियम वीजीसीज में और सोडियम वीजीसीज जो होते हैं वो अपने इनएक्टिव स्टेट से क्लोज स्टेट में आते हैं। और हाइपर पोलराइजेशन में हमने देखा क्योंकि पोटेशियम वीजीसीज जो होते हैं उनका जो गेट्स होते हैं वो बहुत ही स्लोली क्लोज होते हैं, जिस वजह से कंटिन्यूस पोटेशियम इफ्लक्स होता रहता है, जिसकी वजह से यह हाइपर पोलराइजेशन का स्टेट हम लोगों को देखने को मिलता है। एंड फाइनली फिर वापस Resting membrane potential अचीव हो जाता है। तो ये पूरा action potential का हमने पार्ट बाय पार्ट पूरा देखा। इसके बाद हम लोग समझेंगे refractory period के बारे में। अब ये refractory period क्या होता है? एक्चुअली में दो तरह के refractory period हम लोग को देखने को मिलता है। First is absolute refractory period and second is relative refractory period. Absolute refractory period वो पीरियड होता है action potential का जब नर्व किसी दूसरे स्टिमुलस को रिस्पॉन्ड ही नहीं करती है, चाहे वो कितना ही स्ट्रॉन्ग स्टिमुलस क्यों ना हो, वो नर्व उस दूसरे स्टिमुलस को रिस्पॉन्ड करेगी ही नहीं। और relative refractory period वो पीरियड होता है action potential का जब नर्व दूसरे स्टिमुलस को रिस्पॉन्ड कर सकती है, अगर वो स्टिमुलस जो है, जो दूसरा स्टिमुलस है वो थ्रेशोल्ड से ज़्यादा है तो। तो जो absolute refractory period है वो हम लोगों को डीपोल पूरे कंप्लीट डीपोलराइजेशन के फेज़ में देखने को मिलता है and one third of repolarization में देखने को मिलता है, जबकि जो relative refractory period है वो जो बचा हुआ टू थर्ड ऑफ रिपोलराइजेशन का फेज़ है और हाइपर पोलराइजेशन का फेज़ है उसमें देखने को मिलता है। मतलब ये पूरा का पूरा डीपोलराइजेशन फेज़ और ये रिपोलराइजेशन का वन थर्ड वाला फेज़, ये पूरा absolute refractory period का फेज़ होता है। और जो बचा हुआ two third part of repolarization है और हाइपर पोलराइजेशन है, ये पूरा का पूरा जो होता है वो relative refractory period होता है। Refractory period का मतलब क्या हुआ कि ये absolute refractory period का मतलब क्या हुआ कि इस समय अगर जब ये कोई भी नर्व है या फिर कोई भी सेल है जो कि जिसका मेम्ब्रेन अभी इस पोटेंशियल पे है, अगर इस इस फेज़ में है, तो उस समय अगर हम लोग कोई भी स्टिमुलस दे, चाहे वो कितनी ही स्ट्रेंथ का स्टिमुलस क्यों ना हो, ये सेल अब दोबारा action potential इस फेज़ में जनरेट नहीं करेगी। मतलब ये कभी ग्राफ नहीं देखने को मिलेगा कि ये सेल का ये पोटेंशियल बढ़ रहा है, यहाँ पे कोई बहुत ज़्यादा स्टिमुलस दिया तो यहाँ से एक और action potential जनरेट हो गया, ऐसा कभी नहीं होगा।
लेकिन relative relative refractory period के अंदर क्या होता है कि इस समय नर्व रिस्पॉन्ड कर सकती है सेकेंड स्टिमुलस को अगर अगर थ्रेशोल्ड स्टिमुलस से ज़्यादा दिया गया तो। मतलब अगर यहाँ पे अगर इस स्टेज पे मान लीजिए कि नर्व आ चुकी है इस पोटेंशियल पे, तो क्या होगा कि अगर हमने स्टिमुलस दिया जो कि बहुत ज़्यादा स्टिमुलस था थ्रेशोल्ड से, तो उसकी वजह से क्या होगा कि ये हो सकता है कि यहाँ से एक और Action Potential बन जाए, फिर उसके relative refractory period से एक और Action Potential बन जाए। तो इस relative refractory period का ये सिग्निफिकेंस होता है। रीज़न क्या होता है एब्सोल्यूट और relative refractory period का, अब हम लोग वो समझते हैं। तो जो absolute refractory period होता है उसका रीज़न होता है कि जो इनएक्टिव सोडियम वीजीसीज थे वो क्लोज्ड सोडियम वीजीसीज में कन्वर्ट हो रहे थे, फिर ओपन सोडियम वीजीसीज में कन्वर्ट होते हैं और फिर ये ओपन इनएक्टिव में कन्वर्ट होता है। मतलब ऐसा कभी नहीं होता है कि जो इनएक्टिव सोडियम वीजीसीज है वो ओपन सोडियम वीजीसीज में कन्वर्ट हो जाए। कहने का मतलब ये है कि जब ये डीपोलराइजेशन हो रहा था, डीपोलराइजेशन हो रहा था और जब ये पीक पहुंचा तो यहाँ पे आते आते सारे के सारे सोडियम वीजीसीज जो हैं वो इनएक्टिव स्टेट में पहुंच गए थे। और पीक पे क्योंकि सोडियम वीजीसीज इनएक्टिव स्टेट पे होते हैं और आपने यहीं पे पोटेंशियल, आपने यहीं पे स्टिमुलस दे दिया, स्टिमुलस देने की वजह से आप चाह रहे हैं कि ये इनएक्टिव वाला फिर तुरंत ओपन हो जाए, बट ऐसा कभी नहीं होता है। इनएक्टिव वाले को थोड़ा टाइम लगता है, पहले वो क्लोज में कन्वर्ट होगा तभी वो ओपन होगा, कभी भी इनएक्टिव वाला डायरेक्ट ओपन नहीं हो पाएगा। और इनएक्टिव वाले को क्लोज में आने में टाइम लगता है, तो इनएक्टिव वाला क्लोज में आएगा तब तक लगभग यहाँ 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 कहीं पे वो क्लोज्ड स्टेट में आता है और उसके बाद हम लोग जब देते हैं तब फिर वो ओपन में जा सकता है। तो इस टाइम, ये टाइम की वजह से ही क्या होता है कि हमारा सेकेंड स्टिमुलस को रिस्पॉन्ड नहीं दे पाता है, रिस्पॉन्स नहीं दे पाता है हमारी नर्व। अब relative refractory period के दो रीजंस होते हैं। पहला रीज़न तो वही होगा कि क्लोज्ड जो होता है वो पहले ओपन में कन्वर्ट होता है, पहले क्लोज जो होता है वही ओपन होता है, इनएक्टिव कभी ओपन नहीं हो सकता है। तो बहुत सारे सोडियम वीजीसीज जो होते हैं वो इनएक्टिव स्टेट में यहाँ तक रह जाते हैं, जिसकी वजह से वो डायरेक्टली ओपन नहीं हो सकते हैं, जिसकी वजह से पहले वो क्लोज्ड में कन्वर्ट होते हैं, पहले वो क्लोज होते हैं, उसके बाद वो ओपन होते हैं। तो इसमें टाइम लगता है, इस वजह से यहाँ पे ये स्टिमुलस को वो रिसीव नहीं कर पाता है। और दूसरा इसका रीज़न ये होता है due to the increased potassium conductance. यहाँ पे पोटेशियम का कंडक्टेंस बहुत ज़्यादा है। क्यों पोटेशियम का कंडक्टेंस ज़्यादा है? क्योंकि हमने देखा था कि यहाँ पे सारे के सारे पोटेशियम वीजीसीज जो हैं वो ओपन है। तो अब पोटेशियम वीजीसीज अगर ओपन है तो पोटेशियम की टेंडेंसी है बाहर की तरफ जाने की, तो अंदर की तरफ निगे, अंदर की तरफ निगेटिव चार्ज जो है वो एक्युमुलेट हो रहा है, मतलब पोटेंशियल निगेटिव की तरफ जा रहा है और हम लोग चाह रहे हैं कि तुरंत इस पोटेंशियल को पॉजिटिव की तरफ ले जाए। तो वो तभी हो पाएगा जब हम लोग स्टिमुलस से, थ्रेशोल्ड से ज़्यादा स्टिमुलस देंगे। इसीलिए relative refractory period में हम लोगों को सेकेंड Action Potential देखने को मिल सकता है, लेकिन वो तभी देखने को मिलेगा जब हम लोग थ्रेशोल्ड से ज़्यादा स्टिमुलस देंगे। तो तो ये हमने डिस्कस किया पूरा एक्शन action potential और refractory period के बारे में। This was all about this video. If you like this video, please hit the like button, do share with your friends and subscribe our channel for more such videos. If you want notes for this video or more such videos, message me on my Instagram handle. Link is given in the description below. Thank you.